अरे वो चौपाल नाय में लगा में सवेरे हिंदुस्तान में चौपाल लगा में और सवेरे आसमान में चौपाल लगा में और समुद्र में चौपाल लगा में और जहां उन्हें दिखे तहां चौपाल लगा में। हम कह रहे हैं गलत काम का गलत नतीजा एक दिन पाओगे और हमारी चली तो जेल खाने को जाओगे। एक प्रधानमंत्री दस लाख का सूट पहने और एक किसनटा पे सौ रुपया को कुर्ता न होए। एक प्रधानमंत्री और एक मंत्री पे बीस बीस पच्चीस पच्चीस ब्लैक कैट कमांडो हो, वजह किसनटा पे कटगनी कुतियू न होए। ये कोई प्रजातंत्र है, इसलिए प्रजातंत्र आया था। बहकावा किन का बहकावा, कैसे बहकावे में आ जाएंगे? हम कह रहे हैं कि कांग्रेस की खिलाफत करके और ये भाजपा को लाए, बहकावे में किन के में आ जाएं? मुलायम सिंह यादव के में, मायावती के में, किन के बहकावे में आ रहे वो ये तो बता, मैं खुल के किन के बहकावे में आ रही हो? <laughs> जब तक दुखी किसान, ए, जब तक दुखी किसान रहेगा धरती पर तूफान रहेगा।
लेटर तो लिख
जब तक जिंदगी है तब तक संघर्ष जारी रहेगा।
सर सबसे पहले आपका स्वागत है Ds4 News में। कैसे सर आज देखते हैं कि आज आठ पन्नों का जो है चिट्ठी लिखा जाता है कृषि मंत्री जी के द्वारा, कैसे आप देखते हैं, इससे क्या हलचल होने वाला है?
ऐसा है, आठ पन्नों की और दस पन्नों की चिट्ठी लिखने की जरूरत क्या है? एक बात बताओ, भारत का किसान जगह जगह प्रदेश से, हरियाणा से, पंजाब से, दिल्ली से, उत्तर प्रदेश से, अलग-अलग प्रदेशों से आ रहा था दिल्ली अपनी बात कहने के लिए कि माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय कृषि मंत्री जी हमसे बात कर लो। क्या ये अछूत हो गया था? इसको मतलब आने का दिल्ली में अधिकार नहीं था? और फिर अब बीस बाईस दिन हो गए, अभी अकल में नहीं आ रही है। हम कह रहे हैं इनको बुला के बात करो। प्रधानमंत्री का आवास बहुत बड़ा है, चौरासी से हम देख रहे हैं प्रधानमंत्री का आवास को, ठीक है, और उसमें बिठा के सबसे बात करें प्रधानमंत्री कि मैंने ये इसके लिए बनाया था, हम कहेंगे ये गलत है, इसको बदल दो, देश का किसान चाहता है। अब उसके लिए क्या-क्या करना पड़ रहा है इनको। प्रध-, किसानों की मीटिंग लगा रहे हैं, वहाँ हेलीकॉप्टर जहाजों से जा रहे हैं, दुनिया का खर्चा कर रहे हैं। जब कहो कि किसान के कर्जे माफ कर दो तो पैसा नहीं है, और ये दुनिया के षड्यंत्र करने के लिए पैसा है। क्या मतलब था इन तीन अध्यादेशों को लाने का? सात साल छह साल लगभग प्रधानमंत्री बने हुए हो गई। ग्यारह में और तेरह में कांग्रेस से लड़ने आए थे हम, नहीं मानी तो इनको समर्थन किया था।
और समर्थन में इन्होंने भी ये कहा था कि हम जो किसान विरोधी नीतियों के कारण किसान कर्जदार हो गया है, सब कर्जे माफ करेंगे, लेकिन कर्जे माफ तो नहीं हुए, नोटबंदी हुई थी, इससे तमाम देश का किसान बर्बाद हुआ था, आलू फेंका था और आत्महत्या की थी। अब अब भी किसानों के लिए कुछ नहीं, अब अध्यादेश अध्यादेश की कोई आवश्यकता पड़ गई थी।
लेकिन लेकिन सर वो ये कह रहे हैं कि इस बिल में कुछ खास उतना नया नहीं है, नया सिर्फ ये है कि जो किसान है पहले एक मंडियों में बेचते थे, अब क्या है बाहर जाकर के बेच सकते हैं। आज भी
कहाँ बाहर कैसे चले जाएँगे? ये किसान पे खाने लायक और पहनने लायक तो पैसा नहीं होता है। ये गेहूँ रख के अपने ट्रैक्टर में जो एटा का किसान दिल्ली आएगा, है, या एटा का किसान पंजाब जाएगा, अपनी मंडी होती थी, मंडी में सरकारी खरीद के कांटे लगवा में ये, और किसान तय करेगा कीमत, तब होगा उद्धार। ये ऐसे थोड़ा हो रहा है। किसान आयोग का गठन करना पड़ेगा और एमएसपी पे गारंटी लेनी पड़ेगी, इससे नीचे जो खरीदेगा वो जेल में डालना पड़ेगा, तब किसान का भला हो पाएगा। लेकिन एमएसपी सरकार नहीं, अब किसान आयोग तय करेगा। इनकी बात ही खोपड़े में नहीं आ रही है, समझ में ही नहीं आ रही है कैसे किसान का उद्धार होगा। किसान का किसान विरोधी नीतियों के कारण बहत्तर साल का कर्जा माफ करना पड़ेगा और एमएसपी किसान आयोग तय करेगा। उस पर हमारे द्वारा, हमारे वोट के द्वारा सरकार बनती है, उसका ये कर्तव्य बनता है कि वो खरीद करेगी। अपनी, अपने कर्तव्य से हट रही है, अपने कर्तव्य। अरे चाया बेचो, चाया का अमेरिका में बेचेंगे, कहाँ बेचेंगे हम? सरकार सुनो, सरकार खरीदे और फिर, फिर कोटा के हिसाब से गरीबों को बंटवावे, निर्यात करे और फिर, फिर बचे तो उसे जहां फेंके फेंक दे, कुछ भी करे।
नहीं, वो तो ये कह रहे हैं कि किसानों को जो है भ्रमित किया जा रहा है विपक्ष के द्वारा, क्योंकि हम बता रहे हैं एमएसपी जारी पहले से ही चलती हुई आ रही है, तो ऐसे क्यों लग रहा है?
पहले एमएसपी आ रही है, उसका ही तो विरोध करते थे हम। उसका विरोध ये करते थे कि इस एमएसपी ने, सरकार जो तय करती है उस एमएसपी ने हमको नंगा कर दिया है, वो तो कर न पाए। तब तक एक और दही मुंह सर घूस दो। अरे यार एक बात बताओ, भाई ये पहले कर लेते, हम तो उस एमएसपी का ही तो विरोध करते थे। सरकार जो एमएसपी तैयार करती रही कांग्रेस वाली, और जो जो सरकारें आई उनका हम विरोध कर रहे थे। समझ में आ नहीं रही है भैया, तुम ही समझ आ लो समार के। हम तो उस एमएसपी का भी विरोध करते थे चालीस साल से कि आखिर क्यों कीमत लगाती है सरकार।
एक बात बताओ, एक उद्योगपति एक साइकिल बनाता है, एक मोटरसाइकिल बनाता है, एक कार बनाता है, एक हेलीकॉप्टर बनाता है, और अपनी अपनी सब कीमत लगाते हैं। और हमारा एक किसान गन्ने का किसान गन्ना पैदा करता है, एक आलू का किसान आलू पैदा करता है, गेहूँ का किसान गेहूँ पैदा करता है, धान का किसान धान पैदा करता है, और चारों की कीमत सरकार लगाती है, और चारों अपनी अपनी कीमत लगाते हैं, तो अंतर रहा कि नहीं? इस 80 प्रतिशत किसान मजदूर के साथ अन्याय क्यों? क्यों इसको आजाद नहीं कर रहे हो अपनी कीमत लगाने के लिए?
तो सर वो ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ये बिल लाने से पहले एक करोड़ लोगों से बातचीत किया गया है, अब जो है कह रहे हैं कि जगह जगह चौपाल लगाएँगे, किसानों को समझाएँगे।
अरे वो चौपाल नाए में लगा में सवेरे हिंदुस्तान में चौपाल लगा में और सवेरे आसमान में चौपाल लगा में और समुद्र में चौपाल लगा में और जहां ने दिखे तहां चौपाल लगा में। ये तो गलत काम है। हम कह रहे हैं गलत काम का गलत नतीजा एक दिन पाओगे और हमारी चली तो जेल खाने को जाओगे।
ठीक है, लेकिन आज आज भी मध्य प्रदेश से वो किसानों को संबोधित कर रहे हैं, बहुत बड़ी सौगात लेकर के आए हैं। सोलह सोलह रुपये जो है पैंतीस हजार जो किसान हैं उनके खाते में डाले जाएंगे। क्यों ऐसा लग रहा है कि किसानों के साथ गलत हुआ?
पैंतीस हजार किसानों के साथ सोलह सोलह से डाले जाएंगे। एक प्रधानमंत्री दस लाख का सूट पहने और एक किसानटा पे सौ रुपया को कुर्ता न होए। एक प्रधानमंत्री और एक मंत्री पे बीस बीस पच्चीस पच्चीस ब्लैक कैट कमांडो हो, वजह किसानटा पे कटगनी कुतिया न होए। ये कोई प्रजातंत्र है, इसलिए प्रजातंत्र आया था। ये गांधी जी ने जो प्रजातंत्र लाए थे और पाँच सौ सैतालीस रियासतों को नेस नाबूद करके अपने ही अपने पे राज करेंगे और अपने ही अपने को राजा बनाएंगे, ये इसलिए नीति बनाई थी, इसलिए नहीं बनाई थी कि लोकतंत्र खत्म हो गया है, अब धन तंत्र है और लठ तंत्र है। और ये बेवकूफ बनाने की नीति सोलह से सोलह से क्या दे रहे हो? एक लाख साठ हजार न दो, अड़सठ हजार करोड़ उद्योगपतियों का माफ कर चुके हो और बीस लाख करोड़ उद्योगपतियों को दे चुके हो। इस किसान को सोलह से देकर बेवकूफ है, ये कौन सा तरीका है? ये सुनिए, ये बिना पढ़े लिखे किसानों को बेवकूफ बनाया जा सकता है। हम पढ़े लिखे किसान हैं, हमें बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता।
नहीं, वो तो ये कह रहे हैं कि मोदी जी आज भी कह रहे थे कि हमारे जो किसान हैं वो बहुत भोले हैं, तो वो बहकावे में जो वो कर रहे हैं।
भोले भी हैं, बहकावा किन का बहकावा, कैसे बहकावे में आ जाएंगे? हम कह रहे हैं कि कांग्रेस की खिलाफत करके और ये भाजपा को लाए, बहकावे में किनके में आ जाएं? मुलायम सिंह यादव के में, मायावती के में, किन के बहकावे में आ रहे वो ये तो बता, मैं खुल के किन के बहका में आ रही हो हैं? और हम ये भी कह रहे हैं कि हम इन जो बीती पार्टियां हैं उनका किसी का समर्थन नहीं करेंगे। हाँ, अब तो नया सिस्टम, नए लोग, ईमानदार लोग राजनीति में लाने पड़ेंगे। इनकी सबकी देख ली है, इनकी बची थी देखने के लिए। इनको हम ईमानदार समझते थे, लेकिन मतलब तैसी सलो और तैसी मलो, वो इन्होंने भी उसी मतलब रास्ता का चयन किया है जिस रास्ते पे कांग्रेस और बाकी पीछे के दल चलते रहे, उसी को ये करते रहे कि बेईमानी करो और ऐसी तैसी बयान दो आगे मतलब खाम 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 खेचो।
चलिए ठीक है, एक सवाल है, क्या संघर्ष कब तक आप लोगों का जारी रहने वाला है?
जब तक दुखी किसान, ऐ, जब तक दुखी किसान रहेगा धरती पर तूफान रहेगा।
लेटर तो लिख रहे हैं।
जब तक जिंदगी है तब तक संघर्ष जारी रहेगा।
जिंदाबाद।